Welcome back once again to vlogs with Rajni और happy Dhanteras to all of you क्योंकि आज जब मैं इसकी वॉइस ओवर कर रही हूँ व्लॉग की व्लॉग के अंदर तो आज है धनतेरस और आपको मैं समय भी बता दूँ, अभी रात का दस बज कर के पच्चीस मिनट हो रहा है और अब मैं व्लॉग एडिट करने के लिए बैठी हूँ क्योंकि पूरा दिन ऐसे ही चला गया। त्यौहार के दिन है, सभी का ऐसे ही चला जाता है, काम, शॉपिंग, सबसे मिलना मुलाना, एक दूसरे के यहाँ जाना। तो कुल मिलाकर के मेरा आज का दिन बहुत अच्छा गया है and I am so happy. तो चलिए अभी आगे के व्लॉग का मैं आपको बता देती हूँ। तो ये है मेरी किचन की डीप क्लीनिंग, दिवाली की सफाई का व्लॉग। मैंने सोचा था मैं क्लीनिंग का, डीप क्लीनिंग का सिर्फ एक ही व्लॉग बना करके डालूँगी, एक ही व्लॉग में सब शेयर कर दूँगी, बट एक ही व्लॉग अगर मैं डाल रही थी तो वो बहुत लंबा हो रहा था। तो मैंने सोचा किचन की जो डीप क्लीनिंग है उसका व्लॉग मैं आपके साथ अलग से शेयर कर दूँगी। तो इसलिए मैंने आज आपके साथ क्लीनिंग की, किचन की डीप क्लीनिंग का व्लॉग शेयर किया है। I hope आप लोग इसे पसंद करेंगे। और मैं आपको बता दूं, मैंने सबसे पहले जो है ना ऊपर चढ़ कर के जो मेरी अलमीरा है, जो ड्रॉर्स वगैरह है, उनका जो ऊपर का बाहर का हिस्सा है, अंदर का हिस्सा है, सबसे पहले उसको क्लीन किया है। और मैंने ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं किया है इसमें। मैंने सिर्फ पानी में हल्का सा सर्फ डाल करके, मतलब मिरर और माइका पर तो वो नहीं किया है, उस पर तो कॉलिन का स्प्रे ही यूज़ किया है। बाकी जो डब्बे वब्बे हैं अपनी किचन के, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गंदे तो नहीं थे मेरे, बहुत ज़्यादा गंदे कभी भी नहीं होते हैं। तो मैंने हल्का सा गुनगुना पानी किया, उसमें सर्फ डाला और बस उससे उनको क्लीन किया और फिर पानी से उनको धो करके सुखाया, फिर उनको अपनी जगह पर रखा। बट हाँ, ये काम करने में बहुत समय चला गया मेरा। और मैंने उसके बाद फिर नीचे की सफाई की है, क्योंकि सबसे पहले ऊपर का काम मेरे हिसाब से निपटाना चाहिए कि जब भी हम किचन की क्लीनिंग करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये डब्बे मैंने यहाँ पर रख दिए हैं क्योंकि धूप अच्छी खासी हो ही रही है। वैसे जब आज मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना धनतेरस वाले दिन, तो हमारे यहाँ पर बारिश है, मे बी आप लोगों के यहाँ भी बारिश होगी। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल पर अगर नए हैं तो। और अगर आप पुराने व्यूवर्स हैं तो सिर्फ लाइक कर दीजिए और आप चाहें तो शेयर भी कर सकते हैं। तो जो डिब्बे सूख गए हैं उनको मैं वापस उनकी जगह पर रख रही हूँ। तो चलिए आप लोग आगे मेरा वीडियो देख लीजिए।
तो यहाँ पर देखिए मेरी क्लीनिंग फाइनली पूरी हो चुकी है और अभी मैं आपको एक लुक दे रही हूँ अपनी kitchen का। तो देखिए कैसे चमक गई है मेरी kitchen. तो आप लोग बताइए आपको मेरी kitchen की डीप क्लीनिंग कैसी लगी और मेरी kitchen बाद में कैसी लग रही है, बताइएगा ज़रूर।
तो आजकल चल रही है सफाई। वैसे तो मोटी मोटी सफाई मेरी लगभग पूरे घर की हो चुकी है और उसकी मैंने थोड़ी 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 करके क्लिप्स बनाई हैं। तो जो मैंने क्लिप्स बनाई है वो कुछ तो हैं होली से एक दिन पहले की और कुछ हैं आज की, यानी आज है मंडे छः तारीख की। आज मैंने की है kitchen की डीप क्लीनिंग और मुझे लग गया है कितना टाइम बताऊँ, सुबह मैं लगी हूँ नौ बजे और मैं तीन बजे हटी हूँ, क्योंकि kitchen की सफाई करने में मुझे काफ़ी टाइम गया है। कुछ तो मैं धीरे धीरे कर रही थी, कुछ मैं अकेली कर रही थी, बच्चे जैसे हेल्प कर देते तो बच्चों की हेल्प आज नहीं थी। बेटा गया हुआ था स्कूल, बेटी को अपना कुछ कॉलेज का कोई प्रोजेक्ट वगैरह था वो कर रही थी वो, तो इस चक्कर में मैं अकेली थी, तो मैं अपना धीरे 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 लगी रही। और इन दिनों ना व्लॉगिंग बहुत कम हो पा रही है, सिर्फ स्पेशल डेज़ की ही व्लॉगिंग मैं कर पा रही हूँ, जो आपको मिल भी गए हैं। आज आ, मेरा गया है होली का व्लॉग और कल मैं अपना डालूँगी क्लीनिंग का व्लॉग, तो कल मुझे प्रॉपर व्लॉगिंग करनी है। अब तो शायद मैं रोज़ व्लॉगिंग करूँगी। और हाँ, एक चीज़ बताऊँ, मेरा रीच बहुत अच्छा जा रहा है यूट्यूब का, और आप लोगों की अगर ब्लेसिंग्स रही तो बहुत जल्दी मेरा चैनल ग्रो कर जाएगा, ऐसा मुझे पता नहीं क्यों आज लगा है।
क्योंकि मेरा रीच आज जितना हुआ है, इससे पहले इतना नहीं हुआ है कभी भी, चार, साढ़े चार साल में। तो आज कुछ उम्मीद सी बंधी है मुझे और इस चक्कर में थोड़ी सी मैं खुश भी हूँ। लेकिन कहते हैं ना कभी कभी खुशियों को नज़र लग जाती है अपनी खुद की भी, तो ज़्यादा खुश नहीं होते। मतलब खुशी किसी भी तरह की हो, ज़्यादा एक्साइट हो कर के शो नहीं करना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। मैं करती भी नहीं हूँ। और मुझे ना पसीने आ रहे हैं, पंखा चला नहीं सकती हूँ, पंखा है बंद, देखो बंद इसलिए अगर चलाऊँगी तो फिर हो जाती है सर्दी, सर्दी मतलब सर्द गर्म हो जाता है और मुझे सेटिंग हो रही है। और इधर देखो अभी भी ना मेरी मेहंदी कितनी अच्छी है काली, और इधर की देखो कैसी हो गया काम कर करके, लेकिन जहाँ पर यहाँ की भी काली है। लेकिन करवा चौथ की मेहंदी सभी की सभी की निकल चुकी है, लेकिन मेरी नहीं निकली है। और ऐसा नहीं कि मैं काम नहीं कर रही हूँ, कपड़े वपड़े धोना, बर्तन धोना और जैसे कि जो भी क्लीनिंग वगैरह हुई है किचन की, उसमें भी सारा पानी पानी का काम होता है, जो भी हम साफ़ सफाई करते हैं, डब्बे वब्बे क्लीन करना या बर्तन क्लीन करना, तो लेकिन फिर भी कितनी अच्छी है, अच्छा साइन है ना ये। तो चलिए व्लॉग को यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आपको मेरा क्लीनिंग जो व्लॉग है वो पसंद आया होगा। सबके घरों में चल ही रही होगी अभी तो, सबकी तो नहीं निपटी होगी, किसी के किसी किसी के घर में तो निमट चुकी होगी, बट मेरे घर में अभी चल रही है और कुछ ना कुछ तो उस दिन तक चलती रहती है, दिवाली वाले दिन तक। तो चलिए लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा, चाहें तो शेयर भी कर सकते हैं। बाय।